प्रिये छात्रो नमस्कार आज हम एक ऐसी प्रब्लम पर विचार कर रहे हैं जो कख्छा 9, 10, 11, 12 और विए सी के सभी छात्रों के लिए उप्योंगी है यह प्रब्लम किसी किसी विशेश क्लास की प्रब्लम नहीं है किसी विशेश क्लास से रिलिटिड नहीं है यह एक सामान प्रब्लम है जिसको समझना सभी छात्रों के लिए जिनका समद करेंसे है अथ आवश्चक है ऐसा होता है कभी कभी जब प्रशुकों सौल्ब कर रहे होते हैं तो प्रशुकों सौल्ब करने में हमारा आंसर सही आ जात करते हैं जो नियम है ही नहीं वास्तम में तो उस निवह की आपको जानकारी हो और उन गल्तियों से आप बचें इसके बारे में आपका ध्यान रहें इसके लिए हमने यह आज वीडियो लोट किया है कि तो आज का प्रशन यह है हमारा कि किसी चात्र से कहा गया सिद्यकरो साइन ए प्लस वी इंटू साइन ए मानस भी इवी इकल टू साइन ए प्लस साइन बी इंटू साइन A-B उस छात्र ने क्या किया उस छात्र ने ये समझा कि A-B पर sign का distributive ला लग जाता है और वित्लग का नियम लग जाता है और इस पकार से इसको लिख देते हैं sign A-B और A-B पर भी sign का distributive ला लगा दिया और लिख दिया sign A-B बराबर sign A-B जबकि ये दोनों गलत है गलत के अंदर ये कोई आइडेंटीज है ही नहीं ये लगाना ये लिखना गलत है sign A-B पर distributive ला नहीं लगाता है वर्क sign A-B की वैल्यू होती है sign A-B इस इकल टू होता है sign A cos B पिलस cos A sign B और sign A-B वराबर होता है sign A cos B minus cos A sign B तो यदि वो चात्रों यहां पर इसको न लगा कर sign A plus B के इस्तान पर यह लिखता sign A cos B plus cos A sign B और sign A minus B के इस्तान पर लिखता sign A cos B minus cos A sign B और फिर आगे उसको solve करता और solve करने के बाद अगर इतना आ जाता नियमों के रुशार तो उसका सवाल सही हो सकता था यदि बीच में कोई गलती न होती तब लेकिन उसने तो starting में ही गलती कर दी इसलिए इस तरह से इस problem को solve करना गलत है अब देखिए इसका सही तरीका क्या है सही तरीका यह है कि हम जानते है sign A plus B into sign A minus B बराबर होता है sign square A minus sign square B तो हमने क्या किया यहाँ पर इस वाली आइडेंटीज को जो हमारी correct आइडेंटीज यह है इसको लगा दिया sign A plus B into sign A minus B बराबर sign square A minus sign square B और फिर एक आइडेंटीज हमारी यह होती है x square minus by square equal to होता है x plus by into x minus by तो इसके वने factor कर दिये इस आइडेंटीज के साथ से तो यह हो गया sign A plus sign B into sign A minus sign B और यह procedure सवाल करने का हमारा है यह बिल्लकुल correct है इसमें कहीं किसी पकार की गल्पी नहीं है तो कहने का ताथ पर ही है कि आपको इन फैल्सियों से बचना चाहिए इसको फैल्सि कहते हैं ऐसी गल्तियां जो गल्ती हो जाती है और answer सही आ जाता है तो इस पकार से एक उधारा लेकर और चलते हैं किसी छोटे क्रास के शात्र से कहा गया सिद्ध करो x square minus y square upon x minus y is equal to x plus y उस शात्र ने क्या किया LHS लिख लिए और लिख दिया x square minus y square upon x minus y और उसने क्या किया x square को x से डिवाइट कर दिया और यहां पर उसने x बचा दिया इस y square को y से डिवाइट कर दिया यहां y बचा दिया और इस मानस से मानस को डिवाइट करके उसने प्लस कर दिया और यह कह दिया उसने ये X प्लस बाई हमारा आंसर आ गया ये वरावर RHS जबकि इस पकार से प्रशन को हल करना बिलकुल गलत है क्योंकि किसी भिन में उपर और नीचे के पत्तब काते जाते हैं जबकि उनके बीच में गुड़ा का चिन्न हो लेकिन इसके बीच में मानस का चिन्न है इस लिए इसको इस पकार से केंसल नहीं कर तकते इस पकार से प्रशन को भाल करना गलत है ARव सही तरीका क्या है इसका? सही तरीका ये है हमने ले लिया LHS X स्क्वाइर मानस Y स्क्वाइर अप्वार अपॉन x मानस y इस समय अन्स में दो पद है 1x square और 1-2 square और हर में 1 पत है x-2 एक पत मान दीजे यह दो पत मान दीजे इन दोलों पता को मैं लगाएं पत मान देंगे उपर वाले के factor कर दीए तो यह हो जाएगा हमारा x-2 और x-2 और नीचे हमने लिख दिया है हर में x-2 यश्य डूद लेट कानुट है इसलिए ये इस को इस पूरे पत को कैंसल कर जाएगा यह बिए की उसको कशनसे केंसल कर दें इसको कशन गलत हो जाएगा इस प्रूरे ट्रब को इस पूरे पत को स्दूरे पशसर कर जाएगा और फिर हमारा बलाएगा जाके बड़ाबर 10 पिलस भाई वराबर ारहचे ز तो इस पकार से यह पर नमारा चाही तरीके से हल हो गया तो प्रिशन को हल करने में फैल सी नहों इसके लिए तो आपको स्वैम ही विचार करना पड़ेगा आपको नियुम पर ध्यान लखना पड़ेगा नियम कौन सी आइडन्टी सही है कौन सी गरत है इस बात पर आपको विचार करना पड़ेगा यह नहीं आप इन बा बाद सही हो जाते हैं तो आपको हम बतलाएंगे उसके फैल्सी कापर हो गई धन्यवाद